नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं राज्य सरकार का एक और तोहफा, सामूहिक दुर्घटना बीमा में दी गई छूट। केवल राज्य कर्मचारियों के लिए ये आदेश हुआ है जारी, अब से ये स्लैब होगी लागू। तो साथियों, दुर्घटना बीमा जो राशि काटी जाती थी अप्रैल माह में, उसमें कुछ राहत प्रदान की गई है राज्य सरकार के द्वारा। तो किस प्रकार से राहत दी गई है जानते हैं पूरे वीडियो में। यह वो आदेश जो जारी हुआ है 18/4/2022 को। इसमें राज्य सरकार द्वारा समसंख्यक आदेश दिनांक 30/3/95 के द्वारा समस्त अधिकारी और कर्मचारी पर दिनांक 1 मई दो हज़ार पचानवे से samuhvyktigatdurghtnabimayojna लागू की गई है, जिसके अंतर्गत प्रत्येक वर्ष राज्य बीमा और प्रावधायी निधि विभाग के साधारण निधि कार्यालय से सामूहिक दुर्घटना बीमा पॉलिसी हेतु अप्रैल माह के वेतन से प्रीमियम राशि की कटौती की जाती है। इसी क्रम में पॉलिसी वर्ष 22-23 दिनांक 1/5/22 से 30/4/2023 तक की अवधि के लिए उक्त योजना के अंतर्गत दुर्घटना बीमा का जो आवरण निम्न तालिका के हिसाब से उपलब्ध कराया जाएगा। तो यहाँ पर देखिए, जो श्रेणी है, बीमा धन है और कार्मिक के वेतन से जो प्रीमियम कटौती है वो है, और चौथे कॉलम में है राज्य सरकार द्वारा वहन की गई राशि। तो यहाँ पर देखिए 5 लाख तक का जो है वो निःशुल्क की जाएगी और यहाँ राज्य सरकार द्वारा जो वहन राशि है वो होगी साढ़े तीन सौ रुपये, और 10 लाख तक ये होगी 350 और राज्य सरकार यहाँ वहन करेगी 350 रुपये। तो यहाँ पर 20 लाख के लिए 1050 होगी, राज्य सरकार 350, यहाँ 350 वहन करेगी, और 30 लाख तक के लिए 1750 है, यहाँ भी 350 रुपये राज्य सरकार वहन करेगी। तो यहाँ पर हम देख लेते हैं इम्पोर्टेंट बात क्या है।
तो यहाँ पूरे के पूरे आदेश को हम आपको शॉर्ट में समझा देते हैं। पॉलिसी वर्ष 2022-23 के लिए जिन कार्मिकों ने 220 का जीपीए प्रस्ताव दिया है उनकी कोई कटौती नहीं होगी। जिन्होंने 700 का प्रस्ताव दिया है उनकी कटौती होगी 350 रुपये। इसका मतलब 350 अब वो गवर्नमेंट वहन करेगी। 1400 का जो प्रस्ताव देने वाले हैं उनको वहन करना, उनको देना होगा 1050 तथा 2100 का देने वालों को 1750। बाकी के जो 350 रुपये बच गए वो राज्य सरकार द्वारा वहन किए जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए जो नई स्लैब है वो हमारे सामने यहाँ निकल के आ जाती है। बीमा धन यहाँ देख लो, उसके बाद में कर्मचारी का जो प्रीमियम है वो देख लेते हैं, राज्य सरकार द्वारा कितनी वहन की जाएगी वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ जो 5 लाख तक है वो तो निःशुल्क होगा, उसके बाद में 10 लाख तक जो है वो 350 रुपये लगेंगे। और इसी तरीके से आप यहाँ देख लीजिए, सबसे लास्ट में जो बात है वो नोट करके यहाँ लिखी गई है कि 220 का जो प्रस्ताव देने वाले कार्मिक हैं उनकी यहाँ पर कोई भी कटौती नहीं की जाएगी। तो ये है सारी की सारी जो समरी है उस आदेश की। अब बात कर लेते हैं आदेश में संपूर्ण रूप से। तो यहाँ पर जो दिशा निर्देश है वो देख लेते हैं एक बार कि राजस्थान कैडर के अखिल भारतीय सेवा के समस्त कर्मचारी और अधिकारी सहित राज्य सरकार के समस्त अधिकारियों और कर्मचारियों के माह अप्रैल में देय मई 22 के वेतन से उपरोक्त तालिका के हिसाब से काटी जाएगी। समस्त आहरण वितरण अधिकारी उनके समस्त जो paymanager, पोर्टल है, egrass है और प्री paymanager है के माध्यम से ये सारी की सारी कटौती करेंगे। समस्त जो डीडीओ है वो sipf जो प्रस्ताव है उसमें किसी भी एक श्रेणी का जो चयन है वो इनसे करवाएंगे। जिन कार्मिकों द्वारा गत वर्ष sipf portal पर ऑनलाइन प्रस्ताव पत्र पूर्ति किया जा चुका है तथा वर्तमान में न तो मनोनयन परिवर्तन करना है न ही श्रेणी के विकल्प में कोई परिवर्तन करना है, उन्हें ऑनलाइन प्रपत्र भरना आवश्यक नहीं है। इम्पोर्टेंट चीज़ है साथियों ये, उनको कोई ज़रूरी नहीं है दोबारा भरना। ऐसी स्थिति में जो डीडीओ है श्रेणी विकल्प के हिसाब से ही प्रीमियम की कटौती है वो कर देंगे।
उसके बाद में ऐसे कार्मिक जिनके गत वर्ष में कोई विकल्प नहीं देने पर उनका जो दो सौ बीस रुपये काटे गए थे और इस बार भी कोई प्रस्ताव उन्होंने नहीं दिया है, तो जो उनकी प्रीमियम कटौती डीडीओ है वो अपने हिसाब से दो सौ बीस रुपये ही कर देंगे और ये श्रेणी है वो एक से लेके पाँच लाख रुपए तक के बीमा कवर में आ जाएगी। किसी कार्मिक द्वारा अपने डीडीओ को एक बार विकल्प प्रस्तुत किए जाने तथा डीडीओ अधिकारी द्वारा प्रीमियम कटौती कर लिए जाने के बाद वर्ष के दौरान कार्मिक द्वारा विकल्प में परिवर्तन नहीं कराया जा सकेगा। इसी प्रकार जिन कार्मिकों द्वारा ई ग्रास के माध्यम से प्रीमियम कटौती कराई जाएगी उनमें भी ये कोई अंतर नहीं किया जा सकेगा। दिनांक एक पाँच दो हज़ार बाईस के पश्चात नियुक्त अधिकारी कर्मचारी पर भी ये अनिवार्य रूप से लागू होंगे। समस्त डीडीओ यह सुनिश्चित करेंगे कि किसी भी राज्य कर्मचारी के माह अप्रैल बाईस के वेतन बिल को तैयार करते समय श्रेणी विकल्प के हिसाब से ही प्रीमियम में कटौती की जाएगी। जिन अधिकारी कर्मचारियों का माह अप्रैल का वेतन किसी कारण से आहरित नहीं किया जा रहा है, ऐसे जो अधिकारी या कर्मचारी हैं निजी स्तर पर प्रीमियम राशि उपरोक्त तालिका में से एक sipf या ई ग्रास पोर्टल के माध्यम से पूर्व साधारण बीमा निधि में जमा कराएंगे। कोई भी प्रीमियम जमा नहीं कराने की स्थिति में उक्त जो कर्मचारी है वो श्रेणी एक में बीमित माने जाएंगे। पुलिस विभाग के वर्दीधारी अधिकारी या कर्मचारी जिनको प्रीमियम का भुगतान राज्य सरकार द्वारा किया जाता है उन पर यह योजना लागू नहीं होगी। यह योजना वित्त नियम विभाग की जो अधिसूचना है वो उस पर लागू होगी। तो साथियों ये था आदेश पूरा का पूरा, ये सारी डिटेल्स है जो कि आगे लागू होंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।